दोस्तों, आप लोगों के काफी सारे कमेंट आ रहे हैं कि हमें Marriage Video editing करना है, उसके लिए कोई सस्ते में PC Build करा दीजिए, या फिर यूट्यूब वीडियो एडिट करना है, प्रीमियर प्रो चलाना है, या फिर मैरिज वीडियो के लिए एडीएस चलाना है, उसके लिए कोई सस्ता PC Build करा दीजिए जिस पर हम लोग अच्छे ढंग से वीडियो को एडिट कर सकें। काफी दिनों से कमेंट आ रहे हैं, सो इस वीडियो के अंदर हम लोग उसी के बारे में बात करेंगे। बिल्कुल सस्ते पीसी को हम बिल्ड करने की कोशिश किए हैं जिस पर आप एडीएस चला सकते हैं, Marriage Video editing कर सकते हैं, या फिर यूट्यूब वीडियोस के लिए जो है आप प्रीमियर प्रो को भी चला सकते हैं, या फिर साथ में ग्राफिक डिजाइनिंग्स वगैरह का काफी हैवी अगर आपका काम है तो वो भी काम कर सकते हैं। लेकिन इसका बजट बहुत ही कम रहने वाला है, क्योंकि ये जो भी Processor या फिर Graphic Card हम जो बाय करने वाले हैं, इसके अंदर लगाने वाले हैं, ये थोड़े से पुराने जरूर हैं, लेकिन आज के रेट में बहुत ही अच्छे लेवल से इस पे काम हो रहे हैं। बेफिक्र होकर के आज के डेट में जो है आप इसको बाय कर सकते हैं। समझने के लिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें, वीडियो को लाइक करके शेयर भी करें और कमेंट करना ना भूलें कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि आप लोगों के कमेंट के आधार पर ही मैं वीडियो लेकर के आता रहता हूं। आइए दोस्तों हम लोग समझते हैं। सबसे पहले समझते हैं इसके अंदर हम लोग Processor कौन सा लगाएंगे। तो चूंकि बजट कम है इसीलिए आई फाइव का टेंथ जनरेशन Processor 10400 आज भी बहुत फेमस है। जिन लोगों ने इस पर आज भी काम किया हुआ है, पहले लगाए हुए हैं, वो आज भी इसको रिजेक्ट नहीं करते हैं, अपडेट नहीं करते हैं, क्योंकि ये परफॉर्मेंस बहुत अच्छा देता है। आज के रेट में इसकी प्राइस की अगर हम बात करें तो ये 10 से ग्यारह हज़ार रुपये के बीच में ये मिल जाता है और इस बजट के अंदर आने वाला एक बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस वाला ये Processor हो सकता है आज के रेट के लिए। ये 4.3 गीगाहर्ट्ज़ तक बूस्ट में चला जाता है, जो कि परफॉर्मेंस बहुत ही बेहतरीन आपको निकाल करके देता है। बेस फ्रीक्वेंसी 2.9 गीगाहर्ट्ज़ होती है। कुल मिला जुला करके जितने में भी है ये बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दे देता है। गेमिंग्स के लिए, हैवी गेमिंग्स के लिए चाहिए तो आप इसको सस्ता ही लगा लें, क्योंकि ये जो 10400 है ये बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे देता है गेमिंग या फिर video editing में। इसके साथ में आप जो है इससे पैसा बचा करके, Processor से पैसा बचा करके आप जा करके अगर गेमिंग करना है तो आप Graphic Card में पैसा लगा दीजिए और ये आपका बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला ये Processor आपके लिए हो जाएगा। बाकी एडीएस के लिए कोई भी दिक्कत नहीं है, प्रीमियर प्रो के लिए कोई दिक्कत नहीं है। आप इस पर Marriage Video एडिट कीजिए, गेमिंग कीजिए, या फिर आप प्रीमियर प्रो चलाइए, यूट्यूब वीडियो एडिट कीजिए, ग्राफिक डिजाइनिंग कीजिए, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है। तो ये आपको Processor बाय करना है। इसके साथ में अगर हम Motherboard की बात करें तो इसमें जो हम लोग लगा रहे हैं प्राइम का एच पाँच सौ दस एम लगाएंगे और इस Motherboard पर जो है direct M dot two N V M E का सपोर्ट मिलता है, जिसके वजह से परफॉर्मेंस और भी ज़्यादा इन्हेंस होकर के मिलता है। इसके अंदर मैं दो लिंक दे रहा हूं, छह हज़ार रुपये के आसपास में पड़ जाते हैं। छः से साढ़े छः हज़ार रुपये के बीच में ये Motherboard दोनों ही आपको पड़ जाएंगे, जिसके अंदर जो है एक GIGABYTE का है एच पाँच सौ दस एम। इन दोनों में से जो भी आपको अच्छे रेट में मिल जाता है उसको आप बाय कर लें। कुल मिला जुला करके चूंकि हमारा बजट भी कम है तो इससे ऊपर हम लोग जाएंगे भी नहीं, जो हमारा काम है वो बिल्कुल ये जो है निकाल करके दे देगा और ठीक ठाक ये जो है Motherboard मिल जाता है। दोनों पर भी जो है M dot two N V M E का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। उसके बाद जो है हम आ जाते हैं Graphic Card पर। Graphic Card हम इसके अंदर, चूंकि बजट हमारा कम है, फोर जी बी का Graphic Card हम लोग लगाएंगे, जिसके लिए वीडियो एडिटिंग पर्पज अगर आपका है, गेमिंग पर्पज है, तो उसके लिए दूसरा जो मैं बताने वाला हूं उसको यूज कर लीजिए। अगर वीडियो एडिटिंग पर्पज है तो क्वाड्रो का T four hundred four G B G D D R six RAM के साथ वाला लगा लीजिए। Graphic Card बहुत शानदार काम करेगा, वीडियो एडिटिंग में बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस ये जो है Quadro T four hundred four G B वाला देता है। ये टू जी बी भी आता है, टू जी बी वाला ना लें, आप फोर जी बी वाला लें, इसका मैंने लिंक दिया हुआ है और ये बारह हज़ार रुपये में आपको पड़ जाएगा, जो कि बहुत अच्छा Graphic Card है, खास करके वीडियो एडिटिंग के लिए आपको बाय करना है। इसके अलावा वीडियो गेमिंग भी करना चाहते हैं तो उसके साथ में आप आर एक्स सिक्सटी फोर हंड्रेड का मैंने लिंक दिया हुआ है, ये भी बारह से पंद्रह हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा, इसको भी आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं। और ये वाला जो Processor है टेन फोर हंड्रेड पर आप जो है थर्टी सिक्सटी तक बारह जी बी तक लगा करके एक बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस निकाल सकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ खुद आई फाइव टेन फोर हंड्रेड के साथ जो है आर टी एक्स थर्टी सिक्सटी लगा करके बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस निकाला जा रहा है और बहुत ही अच्छे से हमारा लड़का उस पर गेमिंग करता है, जिसका परफॉर्मेंस बहुत ही लाजवाब है, तो वहाँ तक भी पहुँच सकते हैं। तो Graphic Card वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा, सभी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां तक आपका बजट पहुंचता है वहां तक आप बाय कर सकते हैं। गेमिंग के साथ एडिटिंग चाहिए और पैसा अगर अच्छा है, तीस हज़ार रुपये तक लगाना चाहते हैं तो Processor में आप इसको ले लीजिए और वही पैसा बचा करके आकर के आप जो है यहाँ ग्राफिक में इन्वेस्ट कर दीजिए, मजा आ जाएगा। लेकिन सिर्फ एडिटिंग के लिए बजट चाहिए तो क्वाड्रो का टी फोर हंड्रेड लगा लीजिए, आपका काम हो जाएगा। Marriage Video editing में बहुत ही बेहतर परफॉर्मेंस आपको मिल जाएगा। उसके बाद जो है रैम की बात करें तो क्रूशियल का eight G B D D R four बत्तीस सौ मेगा हर्ट्स वाली आप एक लगा सकते हैं इसके अंदर। चूंकि Graphic Card हम लोग लगा रहे हैं तो आठ जी बी से ऊपर जाने की ज़रूरत भी नहीं है। अगर चाहते हैं तो सोलह जी बी आप लगा लीजिए, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आठ जी बी बहुत है, क्योंकि चार जी बी का जो है हम Graphic Card भी लगा रहे हैं तो हमें Graphic Card को यूज़ करने लग जाता है सिस्टम, हमें सिस्टम का जो रैम होता है उतना यूज़ नहीं हो पाता, तो आठ जी बी बहुत है। आज तक हम लोग बहुत सारे वेरिएंट के पीसी यूज़ करते हैं, लेकिन सभी में आठ जी बी है, उससे ऊपर की हमें रिक्वायरमेंट ही नहीं हुई, तो आठ जी बी बहुत होता है। या फिर क्रूशियल का आठ जी बी ले सकते हैं, या फिर कुर्सैर का वेगेंस एल पी एक्स हमारा बहुत ही फेवरेट रैम है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो तेईस सौ रुपये आज के रेट में दिखा रहा है आठ जी बी का, बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज ये हीटसिंक वाली होती है, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे देती है। इसी में सोलह जी बी भी मिल जाएगा, सोलह जी बी अगर आप चाहते हैं तो सोलह जी बी आप लगा सकते हैं।
उसके बाद एसएसडी आपको लगाना है, M dot two N V M E का एसएसडी लगाना है, आपको Motherboard के ऊपर ही लगाना है, अलग से लगाएंगे साटा उतना मजा नहीं आएगा। तो इसके लिए कम से कम आप जो है डब्ल्यू डी का ग्रीन वाला लगा लीजिए दो सौ चालीस जी बी का, जिसके अंदर आप जो है ऑपरेटिंग सिस्टम अपना इंस्टॉल कीजिए, बाकी एडिटिंग का सॉफ्टवेयर या फिर जितने भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो है आप इंस्टॉल करना चाहते हैं दो सौ चालीस जी बी के अंदर आ जाएगा, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगा। और बाकी अगर आपको डाटा के लिए चाहिए तो आप हार्ड ड्राइव लगा सकते हैं, सस्ते में तीन हज़ार में ही वन टी बी मिल जाएगा, उसमें आप अपना डाटा रखिए और इसके अंदर जो है आप अपना ऑपरेटिंग सिस्टम और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आप जो है सारे का सारा इंस्टॉल कर लेंगे और मस्त जो है परफॉर्मेंस के साथ में जो है आपको ये पीसी काम करने वाला है। तो ये अगर दो सौ चालीस जीबी का लेते हैं तो अभी फिलहाल ये मात्र अट्ठारह सौ से उन्नीस सौ रुपये का पड़ जाएगा। तो ये एक्चुअली चौबीस सौ एम बी पर सेकेंड की स्पीड आपको देती है, थ्री ईयर की वारंटी आती है। अगर वहीं पर अगर आप ले लेते हैं डब्ल्यू डी का ब्लू तो वो आपको पड़ जाएगा करीब करीब अट्ठाईस सौ से तीन हज़ार के बीच में मिल जाएगा। ये उससे ऊपर आपको देखने को मिलेगा, इसकी परफॉर्मेंस और भी थोड़ी सी इन्हेंस होकर के आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा अगर आप लेते हैं तो क्रूशियल का पी टू ले सकते हैं, ये सब सस्ती एस एस डीज हैं जो इस पीसी के लिए बहुत होती हैं। और डब्ल्यू डी का ब्लू और क्रूशियल पी टू ये दोनों का लगभग लगभग प्राइस सेम ही होता है, और प्राइस सेम अगर रहता है तो आप डब्ल्यू डी का ब्लू लीजिए, ये क्रूशियल पी टू से अच्छी है। तो ये परफॉर्मेंस इससे आपको बहुत ही अच्छा इन्हेंस होकर के मिलेगा। चूंकि बजट कम है तो हम डाटा स्टोरेज के लिए हार्ड ड्राइव वन टी बी का कोई भी लगा लेंगे, थ्री थाउजेंड के आसपास मिलेगा। और बजट कम के अंदर ही चूंकि बजट हम PC build कर रहे हैं तो अब हम आते हैं चेचिस पर, कैबिनेट पर। तो कैबिनेट के लिए फिंगर, कैबिनेट का फिंगर एक ब्रांड है जिसका मैं लिंक दिया हूं, आप उसको स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो बहुत सारे लिंक उस पर आठ दस मॉडल आपको देखने को मिलेगा। आरजीबी वाली भी हैं, अलग-अलग लाइट्स वाली भी हैं, अलग-अलग मॉडल्स भी हैं, अलग-अलग लुक्स में है, जो आपको सही लगे। ये तीन से साढ़े तीन हज़ार में ये कैबिनेट्स मिल जाती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि साथ में ही इसके अंदर जो है आपको पावर सप्लाई भी मिल जाती है, अलग से बाय करने की ज़रूरत नहीं है। ये एक प्लस पॉइंट होता है। तो सस्ते में आपको विथ पावर सप्लाई चेचिस मिल जाती है, लेकिन अगर आपको अलग से ही चाहिए तो उसका भी मैं लिंक दे रहा हूं, आप अलग से कैबिनेट जो है बाय कर सकते हैं, देख सकते हैं, अलग से पावर सप्लाई भी बाय कर सकते हैं। चार सौ पचास वाट की पावर सप्लाई इस पीसी के लिए बहुत है। तो इस तरीके से आप इसको असेंबल करेंगे तो ये करीब से तीस से पैंतीस हजार के बीच में एक ये बहुत अच्छा PC build हो जाएगा आपका, जिस पर आप एडीएस चला सकते हैं, प्रीमियर प्रो चला सकते हैं, गेमिंग कर सकते हैं, मल्टीपल वर्क कर सकते हैं, ग्राफिक डिजाइनिंग कर सकते हैं, बैनर पोस्टर डिजाइनिंग वगैरह कर सकते हैं, फोटोशॉप एल्बम्स वगैरह बना सकते हैं, ये सारे काम कर सकते हैं, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी हाई एंड की बात करें तो, तो जितना भी डालते चले जाएंगे वो परफॉर्मेंस बढ़ेगा ही, लेकिन इस पर आपका काम नहीं रुकेगा, आप इस पे अपना सारा काम कर सकते हैं। बाकी इसके अलावा मॉनिटर्स चाहिए तो उसका भी मैंने लिंक दे रखा है, कीबोर्ड माउस चाहिए तो उसका भी मैंने लिंक दे रखा है, जो आपके बजट में आता हो वो आप मंगा सकते हैं, ऑर्डर कर सकते हैं। सभी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज़ आप कमेंट में ज़रूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं इस टाइप की वीडियोस हमेशा लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूँ। आपका दिन शुभ हो।